आपका अपना सुमित कुमर और आप देखना लागरी सो देशी बाइचार नू चैनल सब के बात सच के साथ आज हमाल फिलाल में मौज़द बिवानी को इट किया है और यहाँ पर रोनात को मांगो को यानि रोनात गाओं को न्या दिल वाने के लिए महापांचायद कारजन कि अपनी जिद पे अड़ा हुआ है तो हम किस माओल में हो सकते हैं समझा जा सकता है अब क्या मानते हाट दिन हो गया है साधत को और अभी तक ना ही डेट बोड़ी मिली है और ना ही कोई भी एक मांग को पूरा किया गया है क्या मानते हाज भी जो अंगरे जो नीती थी यह सरकार उसी नीती पे चलने काम कर रही है देखिए जिस गाओं ने देश की आजादी के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया आज वो गाओं गुलाम है और हम सब लोग लंबे समय से इस गाओं को हक और न्याए दिलाने के लिए एक जुट हो करके लड़ रहे हैं अगस्त दोजार बाइस में भी आंदोलन चला उस समय भी वारता के नाम पे धोखा किया गया दोजार तेईस में भी यहाँ पे मई से धरना वेद परकास जी की अद्येकस्ता में चल रहा था आज भी एक ज्यान आठ दिन पहले उन्होंने ले ली सुसाइड नोट मेरे आथ में है कि वेद परकास जी को डीसी ने डियारों ने और यहां के कानून गों ने परताडित किया उन्होंने मजबूर होकर के अपनी जीवन लिला समाप्त की आठ दिन वीत गे आठ दिन के बाद भी गाओं की मंगों पे बात नहीं हो रही है मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा है क्योंकि वो डीसी है इस देश में अब कानून जो है वो पद के हिसाब से चलेंगे कि कोई डीसी है उसके उपर मुकदमा दर्ज नहीं होगा कोई MLA MP है उसके उपर मुकदमा दर्ज नहीं होगा मुकदमा किस पे दर्जोगा आम लोगों के उपर आम लोगों के लिए कोई सबूत की जरूरत नहीं है चाहे 302 और 307 का करवा लो और DC के उपर सुसाइड नोट छोड़ रखा है कानून यह कहता है कि मुकदमा दर्जो हमारी दो ही बात है या तो गाओं किर सहीद परिवार की सारी मांग मान ली जाएं तो हम अपनी F.I.R की बात से पीछे अटे और नहीं जो है फिर F.I.R करो रहम अपनी लड़ाई लड़ेंगे बात खतम दो इमुद्धे वेद परकास जी भी यही बात कहे करके गए पिछले नो साल से देश सविधान से नहीं चल रहा R.S.S. की किताब से चल रहा है यह लड़ाई सविधान को और लोकतंतर को बचाने की है गाओं को न्याय दिलाने की है निस्चित तोर पे गाओं को उसका हक और सहीद परिवार को न्याय देना पड़ेगा नहीं तो गंभीर अंजाम भुगतना पड़ेगा यहां के प्रसासन को और अर्याना की सरकार को अगर जल से जल आपके मांगों को निमाना जाएगा अब ही कमेटी की मीटिंग है कमेटी की मीटिंग में को इकडा फैसला सर्वसमति से कमेटी ले गी और उसको वो पूरी पंशायत की तरफ से कमेटी गठित की गई है जिसको अगला निर्णे लेने की पावर और सकती पंचाईती रूप से दी गई है देखिए जब तक ये वेद प्रकास जी अपने अंतीम सब्दों में लिख करके गए है जब तक गाउं का हक नहीं मिल जाए तब तक उनके पार्थिव सरीर का अंतीम संस्कार ना हो और यही कमेटी का और गाउं का परिवार का फैसला है कि जब तक मांगे नहीं मानी जाएंगी तब तक जो है अंतीम संसकार नहीं होगा डेड बोडी के साथ जान भूज के उसको इनफेक्टिड किया जारा है ताकि परिवार के उपर और गाउं के उपर एक मानसिक दबाव डाला जाए लेकिन हम ये बात बताना चाहते हैं कि हम तो बर्बादी की कगार पे खड़े हैं बर्बाद हो करके यहां बेटे हैं अपना हक मांगने के लिए हम पिछे किसी भी कीमत पे नहीं अटेंगे सरकार देखिए पहले डीसी के साथ ही मीटिंग करवा रहे थे फैसला लिया गया दोसी के साथ क्या बात करें कल एसपी और एडिशनल डीसी की अद्धेकस्ता में कल बैठे कोई लेकिन इसमें उन्होंने सपष्ट कर दिया कि मुकदमा दर्ज नहीं होगा क्योंकि वो डीसी है हमने कहा हमारे उपर 2017 में सुसाइड का मुकदमा दर्ज की हम जानते भी नहीं थे सुसाइड करने वाड़ा कोण पॉलिटिकल रूप से हमारा नाम दिया गया आपकी जिले की पुलिस डेड़ साल तक हमारे को मानसिक रूप से परताडित करती रही तब मुकदमा दर्ज हो गया क्योंकि हम डीसी नहीं है हम मंत्री MLMP नहीं है और अब डीसी के उपर इसलिए मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा कि वो आईएस है एक देश में दो कानून नहीं चलेंगे मुद्दे दोई है या तो गाउं किर परिवार की मांग मान लो एफ आई यार एक साइड और नहीं तो एफ आई यार होगी और आंदोलन का आगे का निर्ने यहां से लिया जाएगा धन्यवाद धन्यवाद ये थे हमारे साथ किस्तान ने तारविये जाब जी और नहीं होने सब्सक्राइब या तो प्रसास से नसर करें हमारी मांगों कुमान नहीं तो आरव पार के लड़ाई लड़ने के रत्यार है देखते हैं आपका अपना चैनल्ज है इंज्जावार।